और बाहर की घुटन की ज़िंदगी जीने से तो अच्छा है कोई मर जाए। उन माँ बाप की आंखों में कुछ सपने थे, वो हाथ जो हजारों लोगों को कुछ दान देने के लिए फैला करती थी, वो आज रोडों पर भीख मांग रही है, लोगों के सामने गिड़गिड़ा रही है, चिल्ला रही है, आज भीख मांगने के लिए मजबूर हो रहे हैं। उस माँ बाप की आवाज़ को, उस पीड़ा को, उस दर्द को समझिए, जिनके करोड़ों के संपत्ति होते हुए भी लाचार है, मजबूर है। उसे वृद्धाश्रम से मुक्त कराएगा कौन? उसे छुड़ाएगा कौन? हमारे ही समाज के अंदर हमारे ही लोगों के द्वारा हमारे ही लोग पीड़ित हो रहे हैं। और हम समाज निर्माण के कार्य में चले थे, लेकिन हमारे ही समाज के लोग दुष्प्रवृत्ति के लोग हैं और हमारे ही समाज में ऐसे दरिंदगी, ऐसे कहानियाँ घटित हो रही है। इसे अंजाम देगा कौन? प्यार प्यार चिल्लाते हैं, क्या माँ बाप का प्यार किसी को दिखाई नहीं दे रहा है? सच्चा प्रेम करते तो सबसे जीवन में पहला प्रेम करने वाला तुम्हारे माँ बाप ही हैं। और आज की प्रेम कहानी की क्या कहेंगे? हाय हेलो से लेकर के एक रात की बिस्तर बेस्या की तरह कोठे पर जाकर उसका हवस पूरा करना है और एबॉर्शन करा करके उस बच्चे को नाली में फेंक देने तक की आखिरी प्यार की कहानी को आप सच्चा मान करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं। क्या यही आपका प्यार है? नमस्ते, मैं Prabhakar Chaurasiya. आज के एपिसोड में हम बात करेंगे वृद्ध अवस्था के बारे में और वृद्धाश्रमों के बारे में। हम ये कैसे भूल जाते हैं कि हम जिस बच्चे को पाल रहे हैं, पोषित कर रहे हैं, उसे अगर अच्छे संस्कार नहीं देंगे तो आने वाले कल के दिनों में वो हमारा रक्षा कर पाएगा कि नहीं, वो हमारे बारे में कुछ होश हवास रख पाएगा कि नहीं। उस बच्चे को पढ़ाएंगे, लिखाएंगे, उच्च शिक्षा भी देंगे, उसे नौकरी भी लगेगी, कोई बिजनेस व्यापार भी करेगा, लेकिन अगर आपने संस्कार नहीं भरी है तो उस संस्कारहीन व्यक्ति, चरित्रहीन व्यक्ति क्या आपकी रक्षा कर पाएगा, आपकी समाज की रक्षा कर पाएगा? ये सोच समझकर आप अपने बच्चों में आज से ही संस्कार डालने की कोशिश कीजिए, क्योंकि एक गरीब का बेटा वो अपने माँ बाप को अच्छे से पाल सकता है अगर उसके अंदर संस्कार है तो, लेकिन एक धनिक का जो अगर टीचर हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, पायलट हो, इससे कोई मतलब नहीं है। करोड़ों की संपत्ति जिनकी है आज वो भी वृद्धाश्रम में पड़े हुए हैं, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं। उनकी चीख सुन करके सामने वालों को आंसू झरने लगते हैं, रोने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं। आखिर बेबस होकर कर भी क्या सकता है कोई? अपना गलती खुद करते हैं। क्राइम पेट्रोल में आप जा कर के देख लीजिए कितना हर दिन क्राइम हो रहा है, हर दिन ऐसे घटनाएं सुनने को मिल रहे हैं। माँ बाप हर चीज़ देने को तैयार रहते हैं, माया, ममता, प्रेम, पैसा, दुनिया की हर चीज़ें आपको देंगे, लेकिन क्या उसका बेटा उसके बुढ़ापे में ये सब कुछ निछावर कर पाता है? उसके वृद्धावस्था में उसका सहारा बन पाता है? नहीं बन पा रहा है। आज की भाग दौड़ की ज़िंदगी में वो अपने माँ बाप को भूल गया है, अपने माँ बाप के सपनों को भूल गया है। जो माँ बाप अपने आंखों में कुछ सपने देखे थे कि हमारे budhapa का सहारा बन करके हमारा बेटा हमारा रक्षा करेगा, हमारा मान सम्मान ऊंचा करेगा, वो बेटा आज उन्हीं माँ बाप को किस दर दर की ठोकर खाने पर मजबूर कर दिया है। जो माँ बाप कभी किसी को दान देने के लिए लाखों करोड़ों खर्च कर दिए थे, आज उन्हीं को आज एक एक रुपया की भीख मांगनी पड़ रही है, चावल के लिए, रोटी के लिए भीख मांगने पड़ रहे हैं। क्या उन माँ बाप को उस सीने में दर्द नहीं होता है? सोचिए उन माँ बाप की उस हालात को, उस परिस्थिति को, उस मजबूरिया को। ये परिस्थितियाँ आपकी सामने भी आ सकती है, क्योंकि ये ज़िंदगी की कड़वा सच है कि वृद्ध अवस्था एक दिन आपको भी आएगा। कि आपके घर में भी बच्चे पल रहे हैं, पालित हो रहे हैं, पोषित हो रहे हैं, वो बच्चे कल आपका सेवा कर पाएंगे या नहीं, आ, ये हम नहीं जानते हैं। आज का हर एक युवा, अधिकांश युवा, हर एक युवा का बात नहीं करेंगे, लेकिन अधिकांश युवा आज प्रेम कहानियों में पड़ा है। प्रेम प्रेम चिल्ला रहे हैं, प्यार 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 क्या है प्रेम, प्रेम कहानी? सच्चा प्रेम कहानी को जानते तो सबसे पहले तो प्रेम करने वाला उसका माँ बाप है, जहाँ उसका, उसका फैमिली है, उसका परिवार है। आज की प्रेम कहानी बेश्या की कोठे से ज़्यादा नहीं है। हाई हेलो से लेकर के Facebook chatting, Twitter, WhatsApp, Messenger के माध्यम से हाई हेलो होगा, उसके बाद उसकी प्रेम कहानी कुछ दिन में मिलन होगा और एक रात की कोठे की तरह, बेश्याओं की तरह ज़िंदगी बिता करके एबॉर्शन तक नौबत आएगी और उस बच्चे का एबॉर्शन के बाद में नाली में फेंक देने तक, बस यहीं तक प्यार है। ज़िंदगी भर निभाने वाले प्रे-, प्रेम कहानी नहीं है। प्रेम कहानी अगर सच्चा होता, प्रेम कहानी अगर सही होता तो सच्चे मायने से प्रेम करते, परिवार वालों को जानकारी देते और उसके विवाह शादी करके ज़िंदगी भर उसे निभाते, तब वो प्रेम होता। और ऐसे प्रेम कहानी को अगर अंजाम नहीं दे सकते तो प्रेम करना ही छोड़ दो। माँ बाप का प्रेम को समझो, जो माँ बाप तुम्हारे आंखों में सपने सजाते हैं उस सपनों को पूरा करो। यही हमारी सोच है, यही हमारी ज़िंदगी है, यही हमारी कहानी है और हम इसे पूरा कर करके हम दुनिया को यह बता सके कि उन लाचार माँ बाप को ऐसे मजबूर मत करो, उसका हक अधिकार उसके मत छीनो। हम कहना चाहेंगे हर एक बेटे को कि आप अपने माँ बाप का कद्र करो। ये झूठ मूठ की, ये प्यार की ज़िंदगी, ये लव स्टोरी में फंसकर अपना जीवन बर्बाद मत करो, अपने माँ बाप की सपनों को बर्बाद मत करो। नमस्ते।